Brought to you by Agilis Diagnostics Agilis Diagnostics आज ये मानने पर मजबूर हो गया कि उसे भारत की ताकत को समझने में गलती हो गई दरसल चीनी थिंग टैंग शंगाई इंस्ट्यूट फॉर इंटरनेशनल इस्टडीज की हालिया रिपोर्ट में ये साफ तोर पर कहा गया कि चीन ने भारत को लेकर अपने अनुमान में गलती की रिपोर्ट के अनुसार 2014 से 2024 के बीज भारत ने आर्थिक और सैन ये दोनों ही छेत्रों में जबर्जस्त प्रक्ति की है चीन को ये भ्रमता की 2024 की चुनाव में पीम मोदी की पार्टी की सीटे घटने से उनके फैसले करने की छमता पर असर पड़ेगा लेकिन पीम मोदी ने अपनी छमता से चीन के सभी भ्रमों को दूर कर दिया 2014 से पहले चीन भारत के सैन इंफ्रस्ट्रक्चर को कमजोर मानता था उसे लगता था कि भारत कभी भी चीन का मुकाबला नहीं कर पाएगा लेकिन पिछले एक दशक में भारत ने अपने सैन इंफ्रस्ट्रक्चर में जिस तेजी से सुधार किया उसे चीन भी हैरान है चीन का मानना है कि भारत कभी भी उसकी तक्निकी और साम्रिक छमताओं का सामना नहीं कर पाएगा लेकिन भारत ने न किवल अपने रक्षा बजट पे विद्धि की बलकि उसने अपने सिमावर्ती इलाकों में सैने तयारी को मजबूत किया पिम मोदी की धृण नीतियों के कारण भारत ने चीन से सटे सिमावर्ती इतने मजबूत फैसले लेकर सामने आएंगे चीन को ये विश्वास था कि गडबंदन की सरकार होने के कारण पिम मोदी पर दबाओ रहेगा और वो बड़े फैसले नहीं ले पाएंगे लेकिन पियम मोदी ने न केवल चीन के इस प्रम को तोड़ा बलकि उसे दिखा दिया कि भारत किसी भी इस्तिती में कमजोर नहीं है खैर चीन को अब ये समझ में आ रहा कि उसने भारत के प्रती अपनी नीतियों में गलती की है चीनी थिंग टैंक की रिपोर्ट में ये साब कहा गया है कि 2014-24 के भारत ने जिस तेजी से विकास किया वो चीन के अनुमान से कहीं बहतर है चीन को अभी अहसास हो चुका है कि उसे भारत के प्रती अपनी नीतियों में बदलाव करना होगा आपका क्या कुछ कहना है जिस तरह से चीन का बयान आया है उसे लेकर कॉमेंट करकर जरूर बताएं ब्यूरो रिपोर्ट भारत तक